ट्रक बाइक के साथ खड़े प्लेन को देखकर चौक गयना आप सोच रहे होंगे कि सड़क के किनारे खड़ा ये प्लेन क्या कहीं कलती से लैंड तो नहीं हुआ तो जवाब है नहीं दरसल इस प्लेन का अविश्कार ही इसी हालत में हुआ है और ऐसा करने वाले शक्स हैं बजरंग लाद जिन्होंने खुद का दो सीटर प्लेन इजाद कर डाला राजस्थार में चुरू के दसूसर गाओं के बजरंग ने सभी को हैरत में डाल दिया खास बात ये है कि बजरंग महज पांचवी पास है पहले मुबाइल रिपेरिंग की दुकान पर काम करते थे लेकिन प्लेन बनाने के लिए 15 लाक रुपे खर्च कर डाले बजरंग को इस प्लेन को बनाने में 8 साल लग गए इस प्लेन की डिजाइन में उन्होंने हर एक चीज का ख्याल रखा है जिसमें GPS से लेकर जरूरी सब ही equipment लगाए गए है फ्यूल के लिए इसमें पेट्रोल का इस्तिमाल होना है हाला कि बजरंग के इस प्लेन का टेस्ट अभी नहीं हुआ है और इसके लिए उन्होंने जिला प्रसाशन से मन्जूरी मागी है हवाई जहाज का गिक्सिक डिजाइन जात किया गया है तो उसमें सबसे पहली तो मैंने इनको हिदायक यह नहीं है कि आप इसकी सुरक्षा के प्रतीन जो सर्टिफिकेशन है उसको कराने से पूर किसी भी प्रकार से इसका इस्तमाल बरतमान में ना करें दूसरा एक बार उसकी सर्टिफिकेशन हो जाती है तो हम कोशिश करेंगे कि किसी ने किसी तकनीकी संस्थान में के साथ इनको उनकी मदद दिलवाते हुए बजरंग का दावा है कि ये प्लेन 180 किलोमीटर प्रती घंटे की उडान भरने के काबिल है डारेक्शन, स्पीडो मीटर और खुद से बनाए गए सेंसर इसमें लगाए गए है एरक्राफ्ट कितनी उचाई पर है ये भी डिस्पले में दिखाई देगा बजरंग के साविशकार की इलाके में चर्चा है बजरंग के टीचर को भी भरोसा नहीं हो रहा क्योंकि पढ़ाई के दोरान भी बजरंग के ओसच छात्र ही रहे बावजूद इसके ये टू सीटर प्लेन बनाने का हुनर चौकाने वाला है आसपास के लोग भी बजरंग का लोहा मानने लगे हैं जिस तरह से कोई भी अधिकारी जो शक्षम हो इसको संबल दे करके किया जाए तो मैं समझता हूँ कि ये काफ़ी तरकी कर सकता है इसने पहले भी ड्रोन बनाएं ड्रोन बना करके फिर उसके बाद में हमेसा ये कुछ न कुछ करता ही रहता है और ये चाहरा है कि मैं अब और ज्यादा कोई और बनाओ और इसको उड़ने की मुझे इजाज़त मिल जाए तो मैं उड़ा करके दिखाऊ बैरहाल बजरंग अपनी मेहनत को आसमान तक पहुँझाने के लिए बेकरार है उन्हें इंतिजार है उस दिन का जब वो अपने बनाए प्लेन से हवा में सफर कर सकेंगे और अपने ख्वाप को हकीकत में बदल सकेंगे